असलाम वेकुम जी, वेलकम टू अनधर मीनी वीलोग, तो यार जब भी मैं टिक टॉक उपन करता था तो मेरे सामने फूड वीलोगर उसकी वीडियो जा जाती थी, जिसमें वो कभी पीजा खाते थे, कभी बर्गर खाते थे, और कभी शौरमा खाते थे, तो इन्हें सब को द जिसकी कास्ट मुझे पड़ी है 129 रपे, फिर आपने 100 रपे के टमाटर ले लेने है, और आपने 100 रपे के प्यास, आलू और खिरे ले लेने है, फिर आपने चनों को अच्छे से साफ कर लेना है, इनमें सहराब चने को मैंने ऐसे बाए निकाल कर पहंका, जैसे उस्ताद student को class by निकालता है ऐसे ही फिर आपने मोठी की डाल को अच्छे से साफ कर लेना है सफाई करने के बाद आपने चुनों को अच्छे से पानी में नहला देना है ऐसे ही आपने मोठी की डाल को भी नहला देना है तो लहाज़ा मैंने भी अपनी मर्जी के मताबिक थोड़ी थोड़ी चीज़े काट के रख दी तो सबसे पहले मैंने डाले टमाटर इसके अंदर फिर डाले खेरे इसके अंदर फिर प्यास का चुरकाओ किया फिर इसके ओपर मैंने अवाब बंद गोबी की बारिश कर दी तो जो बचे कुछ अलूत है वो भी मैंने एंड पे इसके ओपर सारे डाल दी है इन सब चीजों को डाने के बाद फिर मैंने इने अच्छे से मिक्स किया बाकी है जो बचा है आप इसको बंद करके फ्रीजर में रख दो ताकि जब आपका दिल करें दुबारा से आप चार्ट बना कर खा सकें तो लेजी आपकी हाई प्रोटीन चार्ट रेडी हो चुकी है इसको खाने से आपको मिलेंगे मिनरल्स, वाइडामिन्स और हाई प्रोटीन याद रहे के आपने देह की चटनी लैदर से बना के रख देनी है ऐसे आप इसको चार पाइंग दिन तक इजीली खा सकते हैं इसको बनाने में मेरा टोटल हर्चा आया है 800-900 पे आप भी हल्दी चीज़े खाएं और सेंद मन रहें वीडियो चे लगी हो तो लाइक करें और मुझे जरूर फ़लो कर लें फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो के साथ अपना हया रखिया लाफिज फिर में आप लिए आपे निखडा हूँ पुरा सार महनत करता हूँ आपके लिए आज नी चलेगा आज प्रका अले भाई बाई श्माज के बोरा हूं याद बुरा लगता है भाई आप लोग भी जानते हैं